कुरूना पर संभल से भी वड़ी ख़बर है जहां संभल में भी 11 नए कुरूना मरीजों में पुष्टी हुई है तो जिले में कुरूना मरीजों की संख्या यहां 214 हो गई इलाजे की बाद हालकि 16 ऐसे मरीज हैं जो की ठीक हो चुके हैं अभी भी 105 है तो हर जोगे संख्या बढ़ रही है संभल में 11 नए कुरोना की मरीज मिले हैं 105 एक्टिव केस हैं हलाक 106 मरीज जो की अब तक ठीक हो चुके हैं 214 यहां पर कुरोना मरीजों का आखड़ा पहुच चुका है तो हर जोगे से लगाता है देखा जाये तो नए मामलों के सामने आने की खबरें और इन नए मामलों में प्रवासी मज़ूरों के लॉट में और उनके संपर्ख में आने से कैलोग हैं प्लाल उन सभी इलाकों को सील कर दिया क्या है एपियात मापन पर परते जा रहे हैं जांते नए कीसिस लगातार सामने आ रहे हैं तो संभल में 11 नए मरीज आये सामने कोरोना को लेकर कोरोना पॉजिटिव पाए गए है और दूसों 14 संख्या अब कुल मिलाकर ज्विन में हो गई है कोरोना पॉजिटिव केस को देखे और इलाज को बात ठीक होने वाले मरीजों को देखे तो वो देख बराबरी पर है और मौहमद सदाम वारिशा जुर गए है मौहमद सदाम यहाँ पर रोजाना मामली बढ़ रहे हैं संभल को लेकर अक्सर जिक्र होता है और दस से जादा रोजाना मामली देखी जाते हैं लेकिन यहाँ पर एक राहत की बात है कि अक्टिव केस को देखा जाए और अगर ठीक होई मरीजों को देखा जाए तो वो बराबरी पर है जिरी तुम आपको बताना चाहा हुआ जिस तरह किसे कोरोना संद्रमर्ण ने जो कह पर पाया है उसको सबसे जादा कहरत संभल में देखने को मिल रहा है और लगातारा बात की जाए प्रिशे 18 घंटे की तो लगभक जो मामले सामने आ चुके हैं और जो संख्या है वो 200 से उपर पार कर चुकी है और लगभक 105 जो मरीज है वो ठीक होवी जा चुके हैं illusion 6 जो के एक्टिव है संख्या पर उसके बाषूद जो जनता पूर तरीके से हथियार कुछ जा रही है जिले के निए चिंटा कवीश है जिले तू चुरे धन्यवाद आपका सदाम हमार से जुनने के लिए